मुस्कार आप देख रहे हैं न्यूज एटें बिहाज हारखेंड मैं हूँ आपके साथ रुचिकाराज एक बर फिर से हम वेकेंसी की खबर को लेकर के आपके सामने हाजर हो गया हैं आज जिस फीडियो में पताएंगे कि किस डिपार्टमेंट में वेकेंसी आई है कितनी संख देते हैं कि आवेदन करने की जो अंतिम तारीक है वो है 12 अगस्त तो जो भी उमिद्वार रेलवे के लिए एक शुक हैं रेलवे में जाना चाते हैं उनके लिए एक अच्छा मौका है और इसलिए आप जल्द से जल्द आवेदन कर दें बारा अगस्त से पहले आप आवेदन होना है जो ओफिशल वेबसाइट है वो हम आपको बिता देते हैं ओफिशल वेबसाइट है sr.indianrailways.gov.in इस पर जाकर के आप आवेदन कर सकते हैं और 12 अस्त से पहले कर दें अब आपको बिताते हैं कि इस वेकेंसी में कितनी संख्या पर वेकेंसी आई है और किन हैं जिसमें की अपरेंटेंशिप की वेकेंसी फिल्टर, वेल्डर, MLT, टर्नल, मशिनिस्ट, अलेक्रिशन, अलेक्ट्रोनेक्स, मेकैनिक, कोपा जैसे ट्रेट में भरती आँँगी ये भरती दक्षन, रेलवे के विभेन, डिविजन में होंगी तो ये वो पद हैं जिस प आप दो बोर्ट से 10 भी या फिर 12 भी पास होना आपके लिए अनिवार है, साथ ही सम्दित ट्रेट में ITI सर्टिफिकेट हासिल किया होना भी जरूरी है, तो ये डॉक्यमेंट्स आपके पास होने चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, आयू सीमा आप जा जो आपकी अधिकतम आयू सीमा इसमें दी गई है, वो है 22 साल, मलब 22 साल से कम के उम्र के जो भी यूवा हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, अधिकतम उम्र 22 साल होनी चाहिए, बाइस साल से जादा वाले इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, हाला कि XITI और MLD क लिए 24 साल रखा गया है अगर आप इन पोस्ट के लिए कर रहे हैं तो 24 साल तक की यूवा कर सकते हैं साथी जो आरक्षद वरग है CST OPC के लिए छूट दी गई है उन उमिदवारों को उमरसीमा में छूट मिले की तो ये पूरी जानकारी थी अगर आप रेलवे में नौकरी क करने का क्योंकि जादतर यूवा सरकारी नौकरी की तयारी करते हैं और ऐसे में उनके लिए काफी अच्छा ये मौका है तो 12 अगस से पहले आप जाकर के आविदन कर दे अगर आप रेलवे में नौकरी करना चाहते हैं तो और वेसे खबरों के लब बने रहे ये निवसे ट कैंगे से